Sweet corn खाने में काफ़ी testy लगते हैं। ये crispy sweet corn मैं लेके आई हूँ आज आपके लिए। तो ये देखिए इस तरह से sweet corn आप शाम को snecks के रूप में बना सकते हैं या कोई पार्टी में स्टार्टर्स में भी आप ये सर्व के लिए बना सकते हैं। तो ये देखिए काफ़ी सुंदर देखने में और क्रिस्पी है। मैं अमिता आज बना रही हूँ sweet corn की crispy sweet corn की रेसिपी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर तीन sweet corn ली हूँ। आप चाहे तो पैकेट वाले sweet corn से भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसे बॉईल कर लेती हूँ। अगर आपके पास पैकेट वाले तो पैकेट वाले भी आप थोड़ी सी बॉईल कर सकते हैं आप इसे। तो इस तरह से देखिए हम इसे हल्के आधे पके इसे हम बॉईल करेंगे। तो पहले पानी को उबाल लेंगे, अच्छी तरह से उबाल आएगी तब हम इसमें sweet corn को डालेंगे। पहले नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारे sweet corn ज़्यादा पक जाएगा। तो इस तरह से पका लेते आधे पके इसे पकाने हैं, ज़्यादा नहीं पकाने हैं हमें। अब इसे हम सबको सारे को निकाल लेती हूँ मैं। तो इस तरह से सारे को निकाल लेते और थोड़ी सी ठंडी कर ले जो कि हाथों से पकड़ने लायक हो। तो पकड़ने के, के बाद हम इसे सारे को दाने निकाल लेंगे। तो सबसे पहले एक लंबे से दाने की धारी में बनाऊंगी जिससे सारे sweet corn अच्छे से निकल जाएगी। तो इस तरह से निकाल लीजिए सारे दाने को आप। तो पहले एक लाइन बनाइए, फिर सारे एक से अच्छी तरह से निकल जाएगी। तो एक लाइन बनाने के बाद हम सारे दाने को निकालेंगे कुछ इस तरह से देखिए। तो एक लाइन बनाने के बाद बहुत इजी तरीके से ये निकल जाती है। तो इस तरह से निकाल लीजिए सारे को। ये सारे निकाल ली हूँ मैं और ये सारे के तीन के सारे हो गए हैं। अब हम इसे तैयार करते हैं क्रिस्पी बनाने के लिए। तो क्रिस्पी बनाने के लिए मैं यहाँ पे Corn flour का आटा डाल रही हूँ। आप चाहे तो अरारोट का आटा भी डाल सकते हैं। तो अब इसमें थोड़ी सी हम स्वाद के अनुसार नमक डाल लीजिएगा इसमें और हाफ टेबल स्पून के करीब इसमें Kali Mirch और वन बाई फोर्थ के करीब इसमें लाल मिर्च। अगर आपको तीखी पसंद नहीं है तो आप लाल मिर्च को स्किप कर सकते हैं फुल तरह से। तो इस तरह से डालने के बाद मैं इसमें थोड़ी सी डालूंगी चावल का आटा। तो चावल का आटा भी डाल सकते हैं या आप ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो ना भी डाल सकते हैं। तो ये चावल का आटा डालने से थोड़ी सी क्रिस्पी ज़्यादा होगी और दोनों मिक्स करके भी बना सकते हैं या सिर्फ कॉर्नफ्लोर से भी बना सकते हैं, या आपके पास अरारोट का आटा है तो अरारोट से भी आप बना सकते हैं। तो इस तरह से सब मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और उसके बाद हम थोड़ी सी इसमें पानी डाल के हम इसे अच्छी तरह से कोटिंग कर लेंगे ताकि ये एक दूसरे में इसमें जो हमने आटा डाला है इसमें कॉर्नफ्लोर का और चावल का वो इसमें चिपक जाए। तो थोड़ी सी हाथों से पानी चुटकी मुट्ठी से इस तरह से डालेंगे हम, ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो इस तरह डाल के हम इसे चेक करेंगे। अगर कम पड़ रही है तो थोड़ी सी हम इसमें कॉर्नफ्लोर या चावल का आटा का थोड़ी सी और यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से ये तैयार हो चुकी है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए मैं यहाँ पे तेल रखी हूँ। मैं ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि तेल गाढ़ी हो जाती है, काली भी हो जाती है, तो मैं फ्रेश तेल का यूज़ करती हूँ। तो हाई फ्लेम में पहले तेल को गर्म कर लीजिए और इसे इस तरह से इसमें हम डालेंगे। तो सारे नहीं डाल रहे मैं आधा डाल रही हूँ। तो जितना तेल है उसके हिसाब से आप डाल लीजिए इसमें।
मैं ये रिफाइंड ऑयल में फ्राई कर रही हूँ, आप अपने कोई भी कुकिंग ऑयल में फ्राई कर सकते हैं। तो इस तरह से चलाते हुए इसे हम सुनहरा कलर होने तक तो फ्राई करेंगे ताकि ये क्रिस्पी भी अच्छी हो जाए। तो ये देखिए बन चुकी है। तो इसे हम इस, इस स्टेज पे हम इसे निकाल लेंगे। तो मैं एक झारा ले रही हूँ जिससे कि नीचे से तेल अच्छी तरह से इसकी निकल जाएगी। तो इस तरह से आप सारे को निकाल लें, क्योंकि डायरेक्ट हम डालेंगे प्लेट में तो इसमें तेल बहुत छोटी-छोटी है, तो इसमें छोटी-छोटी में काफ़ी तेल एब्जॉर्ब रहती है। तो इस तरह से सारे को इसमें निकाल लीजिए और थोड़ी देर के लिए इस छन्नी में इस तरह से रखें झाड़ा में, तो सारी ऑयल नीचे से निकल जाएगी। तो इसी स्टेज से देखिए ये काफ़ी क्रिस्पी बनी हुई है। तो इस तरह से सारा तेल को निकाल लीजिए। सेम प्रोसेस से जितने बचे हुए हमारे पास और भी कॉर्न sweet corn है हम उसे भी फ्राई कर लेंगे। तो सेम हाई फ्लेम में ऑयल गर्म रहेगा और उसी में हम दूसरे वाले बैच वाले भी हम डाल लेंगे। तो इस तरह से मैं तेल को सारा निकाल के हम मैंने प्लेट में से ले लिया। आप चाहे तो इसे इस तरह से भी आप खा सकते हैं, क्योंकि इसमें नमक टेस्ट डाला। अगर आपको थोड़ा सा चटपटा टेस्ट चाहिए तो आप चटपटा टेस्ट के लिए इसमें थोड़े से हम चटपटा मसाले डालते हैं। तो मसाले डालने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ सबसे पहले हरी मिर्च। तो हरी मिर्च को चॉप कर लीजिए एकदम बारीक बारीक, जितना बारीक हो सके। और थोड़ी सी इसमें मैं हरा धनिया डाल रही हूँ, दो से तीन टेबल स्पून के करीब। थोड़ी सी मैं इसमें और नमक डाल रही हूँ, थोड़ी सी नमक भी डाल लीजिए थोड़ी सी, और थोड़ी सी चाट मसाला डाल लीजिए। चाट मसाला का टेस्ट काफ़ी अच्छा इसमें लगे। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं तो थोड़ी सी आमचूर का यूज़ कर सकते हैं आप। अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ी सी जीरा पाउडर। ये भुनी हुई जीरा पाउडर है, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। और इसमें डाल के थोड़ी सी तीखी के लिए मैं थोड़ी सी इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल रही हूँ। तो सारे को अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। देखिए इस तरह से जब मिक्स हो जाए तो मैं इसमें थोड़ी सी नींबू का ड्रॉप डाल रही हूँ, रस, आधा नींबू का रस डाल रही हूँ। अगर आप ज़्यादा खट्टी पसंद है तो ज़्यादा डाल के तो इस तरह से बना सकते हैं शाम के नाश्ते में। तो ये रेसिपी आपको कहाँ से देख रहे हैं, अगर YouTube से देख रहे हैं तो आप हमें सब्सक्राइब कर लीजिए नई नई रेसिपी देखने के लिए। और अगर Facebook से देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं ताकि आपको नई नई रेसिपी देखने को मिले। तो इस तरह से सारी रेसिपी अच्छी लग रही है आपको तो आप लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे साथ ज़रूर बताएं कि कैसी लग रही है आपको रेसिपी। अच्छी लग रही है तो अपने दोस्त के साथ, रिलेटिव के साथ भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मेरी रेसिपी पहुंचे। और कहाँ से देख रहे हैं हमारे साथ ज़रूर शेयर करें, हमें बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये बन चुकी है हमारी देखिए स्नैक्स। तो इस तरह से बना बनाइए और अपने कभी भी पार्टी हो छोटी सी तो आप इसमें बना सकते हैं। और कभी शाम को छोटी मोटी भूख के स्नैक्स के रूप में भी आप इसे बना सकते हैं। तो इस तरह से अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लीजिए और उसके बाद आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो इस तरह से बनाइए और हरी मिर्च के साथ खाइए अगर आपको तीखा पसंद है तो, नहीं तो वैसे भी आप खा सकते हैं। इस तरह से बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। Thank you watching my video. Bye bye, take care. तो मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। See you.